धर्म के केंद्र में करोना बैठी है ये सही हो ही नहीं सकता कि धर्म के नाम पर जानवर की बली दी जाए बिलकुल साफ सपष्ट बेबाक दोटूक रखराओं ये ठीक नहीं है आप सिर्फ इतना जानते हैं कि प्रगंबर अब्राहिम थे उनको सपना आया और उनको कहा गया क कि अपने बेटे की स्माइल की कुर्बानी थे तो अपने बेटे के लेकर गए कुर्बानी देने बस कुर्बानी देने वाले थे कि तभी फरिष्टा आ गया फरिष्टे ने कहा कि तुमने जो ये भाव और ये निश्था शद्धा दिखाई है तो इश्वर प्रसंद हुए और उन्होंने कहा है कि कोई आवशक्ता नहीं है बच्चे को मारने की इतनी देर में एक भेड दिखाई थी वो उस भेड के जो सींग थे वो कहीं जाड़ी में फस गए थे तो फिर बच्चे की जगे उस भेड की कुरवानी दे दी गई और उस तब से ये प्रथा चल पड़ी है कि भई चलिए ईदो लजहा में बकरे को मारा जाएगा या किसी जानुवर को मारा जाएगा इसका अर्थ क्या है कहानी का आप ये भी तो समझे देखें देखिए ये जो एनिमल है ये बहुत बड़ा संकेत है और ये दुन्या के सब धर्मों पंथों में पाया जाता है कभी अश्चो के रूप में, बकरे के रूप में, भैसे के रूप में, साप के रूप में लगबख सभी धर्म उस एनिमल की बात करते हैं कि एक एनिमल है और उससे साउधान रहना है, उसकी कुर्बानी देनी है या उस पर वश कर लेना है ये बात क्या है? ये बात ये है कि आदमी भी बहुत हद तक पशु ही है आदमी भी जंगल की ही पैदाईश है और जंगल बहुत सारा हमारे भीतर मौजूद है जंगल वो हमसे जानवरों सा बरताओ करवाता है जानवर कौन है जानवर वो है जो बस खाने पीने भोगने सेक्स करने सोने में बोध नहीं चाहिए, मुक्ति नहीं चाहिए, जानवर में एक अपनी प्रकृतिगत मासूमियत है, वो उसी में अपना लिपत रहता है, उसे कोई यात्रा नहीं करने हैं, उसे बहतर नहीं होना है, कुत्ता जैसा पैदा हुआ है, उसे वैसा ही मर जाना है, शेर को भी जिराफ को, भी चुहे को, भी खरगोश को, भी साप को, आदमी ऐसा नहीं है, आदमी के भीतर एक जानवर। बिलकुल मोजुद है, जो बिलकुल वैसी हरकतें करता है, वैसी वृत्तिया, वैसी टेंडेंसीज रखता है जैसे हो जगल वाला जानवर। लेकिन आदमी के भीतर, उस जानवर है वो रुकावट होता है चेतना चाहती है कि वो उसे ज्ञान मिले जानवर कहता है नहीं मुझे नीन चाहिए क्योंकि जंगल का जानवर देखी हो मस्क सोता है आपने कोई जानवर नहीं देखा हो जो किसी उचे उदेशे के लिए अपनी नीत की कुर्वानी दे दे चेतना कहती है मुझे मुक्ते चाहिए भीतर का जानवर कहता है नहीं मुझे तो खाना चाहिए कुछ भी करके चुरा के भी खाना मिले चलेगा मुझे भोग करना है, मुझे सेक्स करना है आप बहतर हो सकें उसके रास्ते में सबसे बड़ी बाधा आपके भीतर का जानवर है यह जो भीतर का जानवर है इसकी कुर्मानी देनी होती है बाहर वाले जानवर की कुर्मानी देकर कि क्या मिल जाएगा पागलपन है बाहर जानवर को मार देना पागलपन है, कुरूरता है, अमानवी है तो कहानी का मर्म यह है कि चेतना के उंचे उद्देश्यों के लिए अपने भीतर की पाशविक्ता को पीछे छोड़ो चेतना के उंचे उद्देश्यों के लिए अपने भीतर के जानवर की सुनना बंद करो जानवर क्या चाहता है, जानवर वही सब को चाहता है, जो जंगल का जानवर चाहता है, जैसे जंगल का जानवर ही चाहता है, कि उसका एक शेत्र हो, उसके अधीनस्त एक शेत्र हो, एक टेरिटोरी हो, उसको भी टेरिटोरी लगोपेशन करना होता है, खुत्तो को देखा न, वो जो अपना क्षेत्र है उस पे ऐसे निशान बनाते है और उसमें कोई और कुटा जाए जो बहुत जोर से भौगते है वैसे इंसान के भीतर जानवर करता है नहीं नहीं मुझे भी एक टेरिटरी पे कबजा करना है शुरुवात होती है घर से फिर और और जादा कि यहां पर मेरा हुकम चलना चाहिए वहां भी हुकम चलना चाहिए अब यह जो पूरा इलाका है यह मेरे कबजे में है यह आपके भीतर का जानवर है जो काम कर रहा है तो इसको पीछे छोड़ना है कहानी का मर्म यह है भीतर के जानवर को वशिभूत करना है